तो हेई गाईज वेलकम बैक टू मैं चैनल दिस इस अनुज और आप देख रहे हैं अनुज चैन्डग फ्लॉग तो आपने से काफी सारे लोग मुझसे कमेंट बॉक्स में पुछते रहते हैं गाईज कि हमें अपने बैटरी को हिल्दी कैसे रखना है और आपने स्कूटर की जो सेल बैक्सिंग है वो आपको कैसी करनी है, तो वाई सबसे पहले सबसक्राइब करने छावे गाईज, तो दोस्तो यहाँ पर मैं आपको बतादिना चाहता हूँ किसी सिमपल टिकनीक हो अगास, जयोगी आशी आप सभी को पता होगा। जैसे कि हम अपना scooter लेली यूज करते हैं, चार्ज करते हैं, बड़ उसमें कुछ-कुछ ऐसे sense है, जिनका level डाउन होते रहते हैं, यानि कि वो proper charge ने उपाते हैं, और किसी का SOC level थोड़ा ज्यादा होता है, तो ऐसे में जिस cell का SOC level थोड़ा ज्यादा डाउन होता है, वो थो अपना scooter 10-12 गंटे के लिए चार्ज करना होगा, यानि कि जैसे हम scooter को maximum हमारा 6-5 गंटे में फुल चार्ज हो जाता है, बड़ सेल बैलेंसिंग करने के लिए आपको अपना scooter 10-12 गंटे के लिए चार्जिंग पे छोड़ना होगा, ऐसे ओला कमपनी पर बोलती हैं, आपको चार्ज करते हो, तो 100% चार्ज शो कर देता है, बड़ उसके चार्जर में रेड लाइट ब्लिंग कर रही होती है, इसका मतलब चार्जिंग कंटीनू होगा है, वहीं ग्रीन लाइट होने तक आप वेट करिए, नेक्स्ट जब ग्रीन लाइट होकर भी आपका चार्जर उसके बाद आपको क्या करना है, चार्जर डिसकनेट करना है, अपना स्कूटर स्टार्ट करना है, और फिर से चार्जर को लगाना है, तो दो-तिन बार जब आप ऐसा प्रोसेस करोगे, तो इस वज़े से आपका स्कूटर की सेल्स है, वह अच्छे से चार्ज हो जाएगे, और आपका scooter 1% battery पे भी चलता रहेगा और ये process पे आप 10 दिन में एक बार आराम से try कर सकते हो जिसकी वज़े से आपकी scooter की battery health काफी अच्छी बनी रहेगी और आपको कभी भी rain drop का issue देखने नहीं मिलेगा बट अगर हम एक बात और देख लेगा इस तो बट जब से इनका जो मौ S3 आया है जब से इनोंने अपनी जो charging है उसे फोड़ा सा improve कर दिया है और उसमें इतना जादा अभी process बार-बार हमें नहीं करना पड़ता है एक बार में ये fully charge हो जाता है अब बात कर लेते कि आपको अपने scooter की जो battery है इसका ध्यान कैसे रखना है चाए वो ओला हो या फिर other company की कोई भी आपकी EV scooter हो सभी का ध्यान आपको same रखना है आपको सभ यानि कि आपकी जो battery है उसका एक cycle खत्म हो जाता है वैसे हमारी जो battery की life है वो भी कम होते जाएगी it means कि आपको 80-85% तकी charge करना है ideally यानि कि आपको 100% तक चार्ज नहीं करना है और minimum आपको 20% जब भी battery रह जाए उससे पहले आप अपने scooter की battery को charge पे लगा दू नेक्स टाग तो कभी कभी आप देख सकते हो कि इसके screen जो है वो black हो जाती है कभी यह start नहीं होता जिसकी वज़े से आप अपना scooter जो है दो तीन दिन में एक बार आराम से restart जरूर करें यहां तक हो सके तो आपका scooter जो है आप रोज भी restart करोगे तो आपके scooter में यह सब प्रॉब्लम आपक सकती है तो आपको लंबे समय तक के लिए hyper mode नहीं करना है दोस्तों क्योंकि अभी जैसे घर में बढ़ रही है उस चीज का आपको जरूर ध्यान रखना है आप अपने electric scooter को एक लंबी राइट करके आएंगे यानि कि कम से कम 40-50 km अगर आप चलके आए हो या कम से कम 60-70 km भी अगर आप चलके आए हो तो आपको तूरंत अपना scooter charging पर नहीं लगाना है इसको जरूर अवाइट करें क्योंकि battery scooter जो है पूरी तरह से टोटल गरम होते है जब और अगर आप इतनी लंबी राइट करके आओगे और डिरेक्ली उसमें आपका charger लगाओगे तो आप अपनी scooter को एक बहनटे के लिए रेस्टीजिए फुल डाउन हो जाए कि battery उसके बाद आप अपना charger लगा लिए और सेम आप जब scooter को लेकर जाए यानि कि राइट पर आप निकल रहे हो उससे पहले charger एकदम निकाल कर राइट पर ना जाए फोड़ा सावेट कर लीजिए क्योंकि software को समझने में टाइम लगता है दूस्तों कि charger डिसकनेक्ट हो चुका है और फिरो राइड के लिए रेडियो होता है एटलिस कम से कम 10 सेकंड का तुई टाइम लेता ही है जहां तक कि मैं भी अपने स्कूटर के साथ परसनली एक्स्पिरियंस करता हूँ तो यह सब जो थोड़ी डिसकनेक्ट होगेरे सब कुछ करता हूँ और चलाता हूँ बाकि आप इन में से कौन सा सेक्टी पॉंट आपको डिली उज में आपके स्कूटर के साथ में आप यूज करते हो और अच्छा लगा हो कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बता है तो वीडियो अगर पसंद आई लाइक किजिए शेर किजिए सब्क्राइब किजिए मिलते हैं इसे किसी नेक्स्ट वीडियो में टेक क्यार बबाई